नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सीजी व्यापम टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजीपीएससी और सीजी व्यापम के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएं। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने सी जी व्यापम सी जी पी एस सी का सपना साकार। Download the app now.
Hello everyone, आपका Yogendra Sahu online classes YouTube channel में स्वागत है, अभिनंदन है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सीधी बात नो बकवास। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किसी भी क्षेत्र में विभिन्न प्रजातियों के पादपों के सम्मिलन रूप को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए प्राकृतिक वनस्पति, ऑप्शन नंबर बी खनिज, ऑप्शन नंबर सी जैव विविधता, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए प्राकृतिक वनस्पति। ठीक है, किसी भी क्षेत्र में विभिन्न प्रजातियों के पादपों के सम्मिलन को क्या कहते हैं? प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। आज इस वीडियो में टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कराए जाएंगे जो कि बहुत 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 महत्वपूर्ण है आपके गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। ठीक है, कहीं पर भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन है, प्राकृतिक वनस्पति के संबंध में निम्न कथन सही है। ऑप्शन नंबर ए बिना मानवीय सहायता के जंगल में उगते हैं। ऑप्शन नंबर बी स्वयं को पर्यावरण के अनुकूल बनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो ठीक है, तो प्राकृतिक वनस्पति के संबंध में जो कथन है बेटा, इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। ठीक है, क्योंकि प्राकृतिक जो वनस्पति होती है बेटा बिना मानवीय सहायता के उगते हैं और स्वयं को पर्यावरण के अनुकूल बनाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है थर्ड, ऐसे व्यापक क्षेत्र जो वृक्षों से पूर्णतः आच्छादित होते हैं क्या कहलाता है? I hope इसका आंसर आपको पता होना ही चाहिए। चलिए ठीक है, जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। चलिए मैं ऑप्शंस पढ़ता हूँ। Option number A one, option number B कृत्रिम जल, ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रीय अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए वन, क्योंकि वन जो है ऐसे क्षेत्र हैं जो पूर्णतः जो है आच्छादित होते हैं, वृक्षों से पूरा ढके हुए होते हैं, चारों ओर इसके पेड़ ही पेड़ पाए जाते हैं, इसलिए इसे वन भी कहते हैं। ठीक है, आज इस वीडियो में टॉप हंड्रेड क्वेश्चन मैं कराऊंगा जो आपके C G P S C, C G Vyapam या फिर छत्तीसगढ़ में जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं या फिर इंडिया लेवल के अगर आप एग्जाम दिलाते हैं तो उनके लिए भी काफ़ी सफिशियंट है। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट इस वीडियो में क्वेश्चन होने वाले हैं। ठीक है, चलिए कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा बेटा, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाले हैं, क्वेश्चंस देखने और सुनने को आपको मिलेगा। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन है बेटा क्वेश्चन नंबर फोर, यदि वृक्षों को विशेष रूप से फलों के लिए लगाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? ध्यान से समझिए, इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि क्वेश्चन को आप जो है ध्यान से समझिए। वृक्षों को विशेष रूप से जब फल के लिए उसे लगाया जाता है बेटा तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए कृषि, ऑप्शन नंबर बी बाग, option number C one, option number D kitchen garden. ठीक है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी बाग। अगर फल के लिए लगाते हैं बेटा वृक्ष उसे बाग कहते हैं। अगर किचन गार्डन किसे कहते हैं? जिसमें फल भी लगाया हो, फूल भी लगाया हो, सब्जी भी लगाया हो और सुंदर पौधे भी लगाए जाते हैं सुंदरता के लिए उसे किचन गार्डन कहते हैं। कृषि में आपको पता है कि आपको जैसे धान, चना, गेहूं ये सब चीज़ अगर उगाते हैं तो वो कृषि कहलाता है। ठीक है, इस तरह से आपके डिफरेंट इनको भी पता होना चाहिए। अगर फल के लिए, विशेष फल के लिए लगाए तो उसे बाग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा क्वेश्चन नंबर है फाइव, यदि बाग छोटा और खुला हो तो इसे क्या कहते हैं? देखो इससे पहले हमने जस्ट ये देखा कि अगर कहीं पर केवल फल वाले वृक्ष लगाते हैं तो उसे बाग कहते हैं। ठीक है, लेकिन अब इस क्वेश्चन में ये बोला है बेटा कि बाग अगर छोटा और खुला हो तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए वन, option number B उपवन, ऑप्शन नंबर सी वन मंडल, ऑप्शन नंबर डी जंगल। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा उपवन। ठीक है, तो याद रखना अगर बाग का एरिया छोटा हो, खुले प्रवृत्ति का हो, जहां पर कोई भी व्यक्ति आ जा सकते हैं, उसे उपवन कहते हैं। इसे नोट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है सिक्स, जहां वृक्षों का घनत्व सत्तर प्रतिशत से अधिक होता है कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर ए खुला वन, ऑप्शन नंबर बी घने वन, ऑप्शन नंबर सी सघन वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी सघन। ठीक है, जब वृक्षों का घनत्व सत्तर प्रतिशत से, याद रखना केवल सत्तर प्रतिशत नहीं बेटा, सत्तर प्रतिशत से अधिक होता है वो क्या कहलाते हैं? सघन वन कहलाते हैं। याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खैर इस वीडियो में जितने भी आज टॉप हंड्रेड क्वेश्चन देखेंगे that is a most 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 important question. ठीक है बेटा, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जहां वृक्षों का जो घनत्व है चालीस से साठ प्रतिशत के बीच होता है क्या कहलाता है या कौन सा वन कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए घने वन, ऑप्शन नंबर बी खुला वन, ऑप्शन नंबर सी जंगल, ऑप्शन नंबर डी प्राकृतिक वनस्पति। देखो बेटा इससे पहले जस्ट हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखा कि जहां वृक्षों का घनत्व सत्तर प्रतिशत से अधिक होते हैं उसे सघन वन कहते हैं, लेकिन यहाँ पर यह पूछा है वृक्षों का घनत्व साठ से चालीस प्रतिशत के बीच होता है उसे क्या कहते हैं? इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा घने वन। याद रखना अगर सत्तर प्रतिशत से अधिक है उसे सघन वन और साठ से चालीस से साठ के बीच है उसे घने वन कहते हैं। इस तरह से आपको डिफरेंट पता होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बेटा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है एट, जहां वृक्षों का घनत्व दस से चालीस प्रतिशत हो क्या कहलाता है या कौन सा वन कहलाता है? देखो बेटा, इससे पहले हमने ये देखा क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखा सत्तर प्रतिशत से अधिक जो वृक्षों का घनत्व है उसे सघन वन कहते हैं, चालीस से साठ के बीच हो उसे घना वन कहते हैं। अब ये पूछा है कि वृक्षों का घनत्व जहां दस से चालीस प्रतिशत हो उसे किस वन कहते हैं। चलिए ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए खुले वन, ऑप्शन नंबर बी घने वन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए खुले वन, ठीक है, दस से चालीस प्रतिशत के बीच हो, ठीक है, वृक्षों का घनत्व। ये परसेंटेज को आपको ध्यान में रखना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है नाइन, जहां वृक्षों का घनत्व दस प्रतिशत से भी कम हो और पेड़ों की पैदावार कमजोर हो क्या कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मैं फिर से इससे जस्ट हमने पहले ये देखा कि 10 से 40 प्रतिशत के बीच जब वृक्षों का घनत्व हो उसे खुले वन कहते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में ये कहा गया है बेटा कि 10 प्रतिशत से भी कम हो तो उसे क्या कहते हैं? Option number A Lata, option number B झाड़ियाँ, option number C one, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी झाड़ियाँ, ठीक है। मैं एक बार फिर से रिवाइज कर दूं, सत्तर प्रतिशत से अधिक वाले को सघन वन, ठीक है, चालीस से साठ के बीच को घने वन, दस से चालीस प्रतिशत के बीच को खुले वन, और जहां से दस प्रतिशत से भी कम हो उसे क्या कहते हैं? झाड़ियां कहते हैं। इसको क्लियर कर लेना अपने माइंड में, ठीक है बेटा। I hope आपको याद हो गया होगा, ऐसा मैं आशा करता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है ten, that is a most most important question. Question पढ़ेंगे, वन, ये वन आवरण है, वनकरण लिखा चुका है, वन आवरण की दृष्टि से पूरे विश्व को भारत का स्थान है, ठीक है, ध्यान से समझिए, वन आवरण की दृष्टि में पूछा है बेटा, ठीक है, पूरे विश्व में भारत का स्थान पूछा है। ऑप्शन नंबर ए इलेवन ग्यारहवें स्थान पर है, ऑप्शन नंबर बी बारहवें स्थान पर है, ऑप्शन नंबर सी दसवें स्थान पर है, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी दस, ठीक है। तो वन आवरण के, ध्यान से समझ लो, वन आवरण की दृष्टि से पूरे वर्ल्ड में अगर भारत के स्थान है तो दसवां स्थान है, वो भी वन आवरण की दृष्टि से बेटा। इस पॉइंट को समझना है, टर्म्स को समझना है, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है इलेवन, वन आवरण की दृष्टि से पूरे विश्व में कौन सा देश प्रथम है? इससे पहले हमने ये देखा था कि वन आवरण की दृष्टि से पूरे विश्व में भारत के स्थान देखा, देखा था, लेकिन इसमें अब ये क्वेश्चन में यह कहा गया है कि वन आवरण की दृष्टि से पूरे वर्ल्ड में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है, ठीक है। कंफ्यूजन मत होना बेटा, इसलिए मैं आपको क्वेश्चन जो है दोबारा पढ़ के समझा देता हूं ताकि आपकी कंफ्यूजन दूर रहे। चलिए, वन आवरण की दृष्टि से पूरे वर्ल्ड में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? ऑप्शन नंबर ए रूसी, option number B Brazil, option number C Bharat, option number D Peru.
इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए रूसी, ठीक है। That is the most most important question. आज इस वीडियो में हंड्रेड क्वेश्चन किए जाएंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी हाई लेवल के क्वेश्चन है, काफ़ी यूपीएससी लेवल के क्वेश्चन है और बोर्ड जो है इसी प्रकार के क्वेश्चन आजकल पूछता है। मैं फिर से बता दूं, और उसी लेवल के क्वेश्चन मैंने सेट किए हैं, इसलिए कहीं पर नज़रअंदाज मत कीजिएगा, आपको बार बार मैं बोलता रहता हूं इस बात को। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। एक ऐसा विशाल प्रदेश जो पौधों और झाड़ियों से ढका होता है क्या कहलाता है? Option number A one, option number B वनस्पति, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर है बेटा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। तो जो पेड़ और झाड़ियों से ढका होता है उसे वन कहते हैं, इसे याद कर लो। वन किसे कहते हैं? जो पौधों और झाड़ियों से ढका होता है, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। एक समान दृश्यावली प्रदान करते हैं, ठीक है, ध्यान से समझ लिए, एक समान भू दृश्यावली प्रदान करते हैं। Option number A one, option number B वनस्पति, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए वन, ठीक है। तो एक समान भूदृश्यावली कौन प्रदान करता है? वन प्रदान करते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। एक ऐसा प्रदेश को मिश्रित भूदृश्यावली प्रदान करता है, that is the most most important question. एक प्रदेश को भू दृश्यावली प्रदान करता है, option number A one, option number B वनस्पति, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ध्यान से समझ लीजिए क्या क्वेश्चन क्या बोला गया, एक प्रदेश को मिश्रित भूदृश्यावली। इससे पहले हमने क्या देखा, केवल भूदृश्यावली प्रदान कौन करता है, वन। लेकिन यहाँ पर यह पूछा गया है कि मिश्रित भूदृश्यावली, मैं फिर से आपको समझा दूं कि भू मिश्रित बोला है, यहाँ पर मिश्रित शब्द को पकड़ना है, ठीक है। इसका जो सही आंसर आ जाएगा वनस्पति। वन जो है भूदृश्यावली प्रदान करते हैं और वनस्पति जो है मिश्रित भूदृश्यावली प्रदान करते हैं, ठीक है। I hope आपको जो कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा, ठीक है। वनस्पति मिश्रित भूदृश्यावली और वन जो है भूदृश्यावली, ठीक है। इसलिए बार बार बता देता हूँ बेटा, बहुत इसी तरह के बोर्ड आपको फंसाने के लिए क्वेश्चन देता है, ठीक है। ध्यान से समझना, केवल एक शब्द में क्वेश्चन का हेरफेर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। भारत के वनस्पति समूह की लंबाई, प्रजाति तथा गुणात्मक के आधार पर किसने वर्गीकृत किया? ध्यान से फिर से समझ लो, भारत के वनस्पति समूह की लंबाई, प्रजाति तथा गुणात्मक के आधार पर किसने इसे वर्गीकृत किया गया? ऑप्शन नंबर ए चैंपियन तथा सेठ ने, ऑप्शन नंबर बी कैरोलिस ने, option number C Mendel, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर हो जाएगा चैंपियन तथा सेठ, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है। याद कर लीजिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है बेटा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, भारत के वनों को कितने भागों में बांटा गया है? That is the most important question. आप अगर भारत में रहते हैं तो कम से कम भारत के वनों को कितने भागों में बांटा गया, इसका तो आपको आंसर पता होना ही चाहिए। चलिए जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे बेटा। Option number A seven, option number B six, option number C eight, option number D nine. इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिक्स। ठीक है, तो भारत के वनों को कितने भागों में बांटा गया है? छह भागों में बांटा गया है। फिर से याद कर लो, छह भागों में बांटा गया है। बहुत बार इसे क्वेश्चन को पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन, सदाबहार वन के प्रकार हैं। That is the most important question. Option पढ़ेंगे बेटा। ऑप्शन नंबर ए उष्णकटिबंधीय सदाबहार, ऑप्शन नंबर बी समशीतोष्ण सदाबहार, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। आपने सदाबहार वन का नाम सुना ही होगा तो इसका आंसर भी आपको पता होगा। चलिए जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। तो ठीक है, सदाबहार वन के प्रकार कौन है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार और समशीतोष्ण सदाबहार। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आज इस वीडियो में बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, आपको बता दूं, आपको मानता हूं कि थोड़ा टफ लग सकता है, लेकिन बोर्ड जो है इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछते हैं। सरल आपको एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। मैं फिर से बता दूं, आपको जूझना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, क्योंकि हाई लेवल के क्वेश्चन सेट हुए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है eighteen, that is the most important question. उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में औसत वार्षिक वर्षा होती है। That is the most most important question. Board जो है औसत वार्षिक वर्षा से भी पूछा जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर भी इस क्वेश्चन को सबमिट किया है। चलिए, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में औसत वार्षिक वर्षा ऑप्शन नंबर ए 300 centimetre, option number B 200 centimetre, option number C 500 centimetre, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी 200 सेंटीमीटर। मैं फिर से बता दूं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में औसत वार्षिक वर्षा होती है 200 सेंटीमीटर, 200 सेंटीमीटर याद कर लो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है 19, सदाबहार वन में औसत तापमान होता है। That is a most important question, इसे भी बहुत बार पूछा जा चुका है, आपको बता दूं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं। चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे बेटा। Option number A 45 degree Celsius, option number B 48 degree Celsius, option number C 25 degree Celsius, option number D 29 degree Celsius. इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो सदाबहार वन में औसत तापमान होता है बेटा, ऑप्शन नंबर सी 25 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, याद कर लो, सदाबहार वन में औसत तापमान होता है 25 डिग्री सेल्सियस। और एक बात और, अगर आपने Yogendra Sahu online classes YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेटा सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आते रहते हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में वृक्ष पाए जाते हैं। That is the most most important question. चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। Option number A rubber, option number B mahogany, option number C cinchona, option number D उपयुक्त सही सभी। I hope इसका आंसर आपको पता होगा ही, क्योंकि इसे आप क्लास सिक्स से पढ़ते आ रहे हैं, जैव विविधता, वनस्पति, वनस्पति के प्रकार, वनों के प्रकार, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। वही सिक्स क्लास से लेकर आपने पढ़े, वही आजकल यूपीएससी के एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन आप उस समय नज़रअंदाज किए हैं तो आज आपको टफ लग सकता है, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में जो है रबर के भी वृक्ष पाए जाते हैं, महोगनी के भी वृक्ष पाए जाते हैं और सिनकोना के भी वृक्ष पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, इसे याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन। ऐसे वन जो अपनी पत्ती नहीं गिराते कौन सा वन कहलाते हैं? That is a most most important question, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर, चलिए ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर बी पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर सी मरुस्थलीय वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। I hope इसका आंसर आपको पता होगा ही होगा, ठीक है। जो अपनी पत्ती नहीं गिराते बेटा, इसे बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सदाबहार वन, ठीक है। इसलिए इसे सदाबहार वन भी कहते हैं, क्योंकि इस वन को आप देखेंगे तो हर साल जो है हरा भरा रहता है, क्योंकि वो अपनी पत्ती गिराते ही नहीं हैं, इसलिए इसमें हमेशा हरियाली आप देखेंगे। इसलिए इसका जो आप नाम से स्पष्ट कर लो सदाबहार वन, ठीक है, ऑल टाइम ग्रीन रहता है, ठीक है। इसलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर है सदाबहार वन। यूपीएससी के लेवल के क्वेश्चन मैंने सेट किए हुए, मैं फिर से बता दूं, और ये class six seven eight nine tenth में आप इसे पढ़ के निकल चुके हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में वृक्षों की लंबाई होती है। That is, ध्यान से समझना बेटा, ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है। चलिए ऑप्शन नंबर ए साठ मीटर, ऑप्शन नंबर बी दस मीटर, ऑप्शन नंबर सी दो सौ मीटर, ऑप्शन नंबर डी चार सौ मीटर, ठीक है। जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा साठ मीटर। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में वृक्षों की जो लंबाई होती है साठ मीटर होती है। कभी-कभी इसको फीट में भी पूछा जाता है, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं तो तीन दशमलव तीन तीन फीट बराबर एक मीटर होता है। मैं फिर से बता दूं, तीन दशमलव तीन तीन मीटर बराबर एक फीट होता है, वहां पर आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। साठ मीटर का लगभग लगभग कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे फीट की ऊंचाई वाले वृक्षों की लंबाई होती है। I hope आपको समझ आ गया होगा। साठ मीटर अगर ध्यान रखेंगे तो फीट वहां पर कन्वर्ट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री, समशीतोष्ण सदाबहार वन में औसत तापमान होता है। मैं फिर से बता दूं, यहाँ पर समशीतोष्ण है। मैं फिर से बता दूं, इससे पहले हमने देखा उष्ण कटिबंधीय, यहाँ पर देख रहे हैं समशीतोष्ण सदाबहार वन में औसत तापमान होता है। ऑप्शन नंबर ए बीस degree Celsius, option number B चालीस degree Celsius, option number C आठ degree Celsius, option number D zero degree Celsius. तो ठीक है, समशीतोष्ण है, ध्यान रखें। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, समशीतोष्ण सदाबहार वन में बीस डिग्री सेल्सियस तापमान रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, समशीतोष्ण वन में वृक्ष मिलते हैं। That is the most important question. ठीक है, ध्यान से समझिए, समशीतोष्ण बोला है, कंफ्यूजन मत होना। उष्ण कटिबंधीय वन, सदाबहार वन, पर्णपाती वन, इन सभी में डिफरेंट समझ के रखना। ठीक है, ये समशीतोष्ण वन है, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं। चलिए ऑप्शन नंबर ए चीर, ऑप्शन नंबर बी फड़, ऑप्शन नंबर सी देवदार, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, तो जो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा समशीतोष्ण वन में जो इन सभी प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ठीक है, समशीतोष्ण वन है, मैं फिर से बता दूं, अगर आप सीजीपीएससी और सीजी व्यापम का कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो बेटा जो एप्लीकेशन है उसे प्ले स्टोर में जा करके डाउनलोड कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो आएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव, समशीतोष्ण वन को दक्षिण भारत में किस नाम से जानते हैं? मैं फिर से बता दूं, यहाँ पर समशीतोष्ण वन है, कंफ्यूजन मत होना, साउथ इंडिया में किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन नंबर ए सोला वन, ऑप्शन नंबर बी पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए सोलह वन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सोलह वन इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सिक्स, पर्णपाती वन के प्रकार हैं। मैं फिर से बता दूं, इससे पहले हमने क्वेश्चन में देखा था बेटा समशीतोष्ण सदाबहार वन, समशीतोष्ण, यहाँ पर पर्णपाती वन है। मैं फिर से बता दूं पर्णपाती वन है, कंफ्यूजन मत रहना बेटा, इसलिए क्लियर रहना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है, वरना फंस जाओगे गवर्नमेंट एग्जाम में वहाँ पर टिक करते करते। चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए नम पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी शुष्क पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। तो पर्णपाती वन के प्रकार आप यहीं पर से याद कर लीजिए, यही क्वेश्चन में याद कर लीजिए। पर्णपाती वन के प्रकार है नम पर्णपाती वन, शुष्क पर्णपाती वन, याद कर लो इसे बहुत, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि वनस्पति जैव विविधता वाला चैप्टर बहुत टफ होता है। इसका रीज़न यही कि इनके टर्म्स जो है टफ है, इसलिए आप दिमाग में कंफ्यूजन मत रखना बेटा, इसलिए बार बार आपको क्लियर करा देता हूँ। चलिए ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन। साल, सौगोन, शीशम, लाल सफ़ेद चंदन किस वन में पाए जाते हैं? ध्यान से समझना बेटा, लाल। चलिए ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर सी मरुस्थलीय वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा पर्णपाती वन। ध्यान से समझ लो, पर्णपाती वन, साल, सौगोन, शीशम, लाल, सफ़ेद चंदन ये पर्णपाती वन के अंतर्गत आते हैं क्योंकि ये अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। मैं फिर से बता दूं, अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसलिए इसे पर्णपाती वनों के अंतर्गत इस वृक्ष को क्लासिफिकेशन किया गया है। बहुत बार इसे सीजीपीएससी हो या छत्तीसगढ़ में जितने गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं या यूपीएससी के एग्जाम में इसे पूछा जा चुका है कि पर्णपाती वन के अंतर्गत कौन-कौन से वृक्ष या आते हैं, इसको याद कर लेना है आपको मुखाग्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है twenty eight, that is the most most important question. चलिए महुआ, पलास, त्रिफला, खैर, बांस किस वन में पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए नम पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी उष्णकटिबंधीय वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ध्यान से समझ लो कि महुआ, पलास, त्रिफला, खैर, बांस ये कौन से वन में पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए जो इसका सही आंसर हो जाएगा नम पर्णपाती वन। मैं फिर से बता दूं, नम पर्णपाती वन इसका सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा, लेकिन इसके साथ साथ आपको टफ भी लग रहा होगा, मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि बेटा आजकल इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं फिर से बता दूं, और इस वीडियो में टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कराऊंगा जो बेहतरीन ढंग से यूपीएससी लेवल के क्वेश्चन हैं। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी नाइन। ग्रीष्म ऋतु में जो अपने पत्ते गिरा देते हैं उसे कौन सा वन कहते हैं? आपको नाम से स्पष्ट हो गया होगा ऐसा मैं आशा करता हूं, क्योंकि मैंने इससे पहले सदाबहार वन का क्लासिफिकेशन या फिर उनका मीनिंग भी बता दिया है। यहाँ पर जो अपनी पत्ती गिरा देते हैं उसे कौन सा वन कहते हैं, I hope आपको पता हो। तो चलिए जल्दी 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 से आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। चलिए ऑप्शंस पढ़ लेते हैं बेटे आप। ऑप्शन नंबर ए पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी मरुस्थलीय वन, ऑप्शन नंबर सी शुष्क वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए पर्णपाती वन। पर्णपाती वन इसलिए कहते हैं क्योंकि जो ये जो है वन अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसलिए इसे पर्णपाती। पर्ण का मतलब होता है पन्ना, ठीक है, या पत्री, आपको ध्यान से समझना है। चलिए अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है thirty, that is the most important question. Bharat के सर्वाधिक क्षेत्र पर कौन सा वन का विस्तार है? यहाँ पर ध्यान से क्वेश्चन को समझना कि पूरे इंडिया में बोला गया बेटा, ठीक है, सर्वाधिक एरिया किस प्रकार के वन का है। I hope आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा ऐसा आशा करता हूँ। पूरे भारत में ध्यान रखना कौन से वन का एरिया सबसे बड़ा है ऐसा पूछा है। ऑप्शन नंबर ए पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी सदाबहार वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए पर्णपाती वन। तो पर्णपाती जो वन है भारत में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। मैं फिर से बता दूं, पर्णपाती वन का जो एरिया है भारत में सबसे ज़्यादा है अन्य वनों की अपेक्षा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन, बहुमूल्य लकड़ी और वनोपज का आधार है। यानी कि ये क्वेश्चन ये कहा गया है कि बहुमूल्य जो लकड़ी है, कीमती लकड़ी है, मूल्यवान लकड़ी है, वो जो है किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर बी पर्णपाती वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा option number A, sorry option number B पर्णपाती वन, पर्णपाती वन, ठीक है। तो बहुमूल्य लकड़ी जैसे कि साल, सगौन, बीजा, शीशम, ये कौन से वन में पाए जाते हैं? पर्णपाती वन में पाए जाते हैं, जिनकी बाजार में या मार्केट में बहुत ज़्यादा कीमती होती है, ठीक है। इसलिए ध्यान से समझ लेना, पर्णपाती वन जो है इसी वन में बहुमूल्य लकड़ी साल, सगौन, शीशम, बीजा, साल, सरई ये सभी पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू, बबूल हो गया, महुआ, खैर, जामुन, कटहल पाए जाते हैं। यानी कि इस जितने भी ये वृक्ष हैं बबूल, महुआ, खैर, जामुन, कटहल किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए शुष्क पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर बी अर्ध शुष्क, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए शुष्क पर्णपाती वन। That is the most important question. ठीक है बेटा, मैं फिर से बता दूं, अगर आप C G P S C, C G Vyapam का कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो योगेंद्र साहू जो क्लासेस एप्लीकेशन है उसे प्ले स्टोर में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। बेहतरीन ट्रिक के माध्यम से, मेमोरी ट्रिक के माध्यम से आपको याद कराया जाएगा, जिससे आपकी सफलता बहुत ही सुनिश्चित हो जाएगी। और Yogendra Sahu online classes जो यूट्यूब चैनल उसे सब्सक्राइब नहीं किया तो बेटा जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री, शुष्क पर्णपाती वन में दूर दूर बिखरे होते हैं इसलिए इसे कहते हैं। ध्यान से समझ लीजिए कि क्वेश्चन क्या बोला गया। शुष्क पर्णपाती वन में आप देखेंगे कि जो वृक्ष जो होते हैं दूर दूर बिखरे हुए होते हैं, इसलिए इस वन को क्या कहते हैं या कौन सा नाम से जानते हैं, ऐसा भी क्वेश्चन कहा गया। Option number A savanna one, option number B steppe one, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा option number A savanna one. तो शुष्क पर्णपाती वन में जो वृक्ष होते हैं ना बेटा वो दूर दूर होते हैं, बिखरे बिखरे होते हैं, उलझे उलझे होते हैं, इसलिए इसे सवाना वन भी कहते हैं। That is the most important question. Question number है थर्टी थ्री, अर्ध शुष्क मरुस्थली वन का अन्य नाम है। या इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, ये भी कहा गया कि अर्ध शुष्क मरुस्थली वन को और किस नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए Steppe वन, ऑप्शन नंबर बी अर्ध शुष्क वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ठीक है। तो अर्ध मरुस्थली वन को स्टेपी वन और अर्ध शुष्क वन के नाम से भी जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I hope आपको अभी तक का सबसे टफ क्वेश्चन लग रहा होगा, आपको बहुत पल्ले से बाहर जा रहा होगा, मैं ऐसा मान सकता हूँ, लेकिन आपको मेहनत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेहनत से घबराइए मत, डट करके आप इसका मुकाबला कीजिए बेटा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है थर्टी फाइव। अर्ध मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं। That is a most most important question. Option number A Rajasthan, option number B Gujarat, option number C Madhya Pradesh, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, क्योंकि देखो जो मरुस्थली वन है, जो अर्ध शुष्क मरुस्थली जो वन है राजस्थान में भी पाए जाते हैं कुछ क्षेत्रों में, गुजरात के कुछ क्षेत्रों में, मध्य प्रदेश के भी कुछ क्षेत्रों में पाए जाते हैं, इसलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है thirty six, that is the most important question. Option number sorry question पढ़ लेते हैं। मरुस्थली वन में पाए जाते हैं, यानी कि जो मरुस्थली वन होते हैं इसमें किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। Option number A cactus, option number B नागफनी, option number C ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। I hope इसका आंसर आपको पता होगा ही, या तो क्वेश्चन देखते हैं आपको आंसर पता लग गया। जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर लिख दीजिए। चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, क्योंकि मरुस्थली वन में जो कैक्टस और नागफनी जो है मरुस्थली वन में पाए जाते हैं। मरुस्थली वन कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा फेमस है? राजस्थान। ध्यान से समझना, मरुस्थली वन जो है कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं? राजस्थान। इसको आपको ध्यान में रखना है। आप हमेशा देखना कि राजस्थान के जो रेगिस्तान एरिया उसमें कैक्टस नागफनी के जो वृक्ष आपको मैक्सिमम देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है thirty seven, that is the most important question. चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। मरुस्थली वन को किस नाम से जाना जाता है? देखो बेटा, इससे पहले हमने क्वेश्चन में देखा कि मरुस्थली वन में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे कि कैक्टस और नागफनी पाए जाते हैं, लेकिन अब ये पूछा गया कि मरुस्थली वन को और किस नाम से जाना जाता है, इसलिए कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जीरोफाइट वनस्पति, option number B Himalaya वन, option number C सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा जीरोफाइट वनस्पति, ठीक है। That is the most most important ये क्वेश्चन है। मरुस्थली वन को जीरोफाइट वनस्पति के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है थर्टी एट, शुष्क या मरुस्थली वन में औसत वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर ए चालीस centimetre, option number B सौ centimetre, option number C दो सौ सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। I hope इसका आंसर आपको पता होना ही चाहिए, क्योंकि मरुस्थली वन में वो जो वर्षा बिल्कुल कम होती है, तो बिल्कुल कम होती है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका आंसर जो कितना आ जाएगा। इसी तरह से आपको तार्किक लगाना है क्वेश्चनों को लेकर के बेटा, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए चालीस सेंटीमीटर। शुष्क मरुस्थली वन में जो है औसत जो वर्षा होती है 40 सेंटीमीटर होती है। आपको गांठ बांध लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 39। पश्चिमी हिमालय में वृक्षों की सघनता कम है, इसका प्रमुख कारण है। आप देखेंगे कि जो पश्चिमी हिमालय है बेटा, वहाँ पर वृक्षों की सघनता कम है, इसका रीज़न क्या है कि पश्चिमी हिमालय में वृक्ष कम पाए जाते हैं, इसका क्या रीज़न है, इसको ऐसा पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे बहुत बार पूछा भी जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए सीमांत वर्षा, ऑप्शन नंबर बी विषुवत रेखा से दूरी, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप जियोग्राफी कर रहे हैं तो इंडिया का मैप आपको आना ही चाहिए, आपको पूरा मुखाग्र आपके याद होना चाहिए और आपके माइंड में सेट होना चाहिए इंडिया का मैप। अगर आप पश्चिमी हिमालय बोले तो तुरंत आपके माइंड जाना चाहिए, ठीक है, पश्चिमी हिमालय किधर है मैप में। मैं बार बार बोलता हूँ आपको जियोग्राफी का क्लास करा रहा हूँ तो कि इंडिया का मैप आपको मुखाग्र याद होना चाहिए। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, तो पश्चिमी हिमालय में वृक्षों की सघनता कम है, इसका रीजन क्या है, सीमांत वर्षा है, बहुत कम वर्षा होती है, विषुवत रेखा से दूरी है, तो ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, कहाँ पर समशीतोष्ण, शीतोष्ण, टैगा, टुंड्रा वनों के स्तर मिलते हैं? That is the most important question. Option number A पश्चिमी हिमालय, ऑप्शन नंबर बी पूर्वी हिमालय, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी हिमालय। ठीक है, तो पश्चिमी हिमालय में समशीतोष्ण, शीतोष्ण, टैगा, टुंड्रा वनों के स्तर के वन मिलते हैं। आपको ध्यान रखना है, बहुत बार इसे भी पूछा जा चुका है, बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन है। I hope आपको बहुत टफ लग रहा होगा, मैं मान सकता हूँ, लेकिन थोड़ा नज़रअंदाज कीजिए और मेहनत कीजिए, ठीक है, क्योंकि सपने आपने देखे हैं और सपने आपको ही पूरा करना है, तो मेहनत बहुत ज़्यादा जरूरी है बेटा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 41, that is the most important question. पूर्वी हिमालय में वनस्पति की सघनता अधिक है, इसका प्रमुख कारण है। इससे पहले हमने देखा कि पश्चिमी हिमालय में वनस्पति की सघनता क्यों कम है, यहाँ पर यह बोला गया कि पूर्वी हिमालय में, फिर से बता दूं पूर्वी हिमालय बोला गया है, ठीक है, क्वेश्चन में, इसलिए कंफ्यूजन मत हो रहा है। और पूर्वी हिमालय में वनस्पति अधिक है, इसका रीजन क्या है, इसको पूछा गया। ऑप्शन नंबर ए अधिक वर्षा, ऑप्शन नंबर बी विषुवत रेखा से निकटता, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा, आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ठीक है। कि देखो आप इंडिया के मैप में देखेंगे पूर्वी हिमालय किधर है, तो उसका रीज़न यह है कि अधिक वर्षा होती है और विषुवत रेखा वहाँ से निकट पड़ता है। आपको मैं फिर से बता दूं, इसलिए बोलता हूँ बार बार इंडिया का मैप आपको मुखाग्र याद होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा बेटा, ठीक है, याद कर लेना इस क्वेश्चन को। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, 2400 मीटर की ऊंचाई तक यहाँ शीतोष्ण मुलायम घास भूमियाँ मिलती है, जिन्हें उत्तराखंड में क्या कहते हैं? That is a most important question, ठीक है। 2400 मीटर मैंने फिर से बता दूं, अगर आपको ऊंचाई पूछे तो आप वहां से मल्टीप्लाई करके या कैलकुलेट करके आप निकाल सकते हो, क्योंकि एक मीटर में होता है तीन दशमलव तीन तीन फीट, इसे 2400 को तीन दशमलव तीन तीन से गुणा करना फीट में निकल जाएगा।
ठीक है, तो उत्तराखंड में क्या कहते हैं बेटा इसे? ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर आ जाएगा। ठीक है, बुग्याल या पयार कहते हैं। इस ऊंचाई पर जो शीतोष्ण मुलायम घास की जो भूमियाँ मिलती है बेटा, मैं फिर से बता दूं, घास की जो भूमियाँ मिलती है उसे बुग्याल या पयार कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है 43, अरुणाचल प्रदेश में किस प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए आर्किडियन फूलों की प्रजाति, ये आर्किड है बेटा, है नहीं, आर्किड फूलों की प्रजाति। ऑप्शन नंबर बी धान की प्रजाति, ऑप्शन नंबर सी गन्ने की प्रजाति, ऑप्शन नंबर डी कपास की प्रजाति। तो ध्यान से समझिए कि जो अरुणाचल जो प्रदेश है किसकी प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश जो है किस प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन को इसलिए ध्यान से समझ लीजिएगा। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा आर्किड फूलों की प्रजाति के लिए। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, मैं फिर से बोल दूं, आर्किड फूलों की प्रजाति के लिए अरुणाचल प्रदेश जो है प्रसिद्ध है, याद कर लेना इसे। ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 44, तटीय वन को वर्गीकृत किया गया है। That is a most most important ये क्वेश्चन रहा है। ऑप्शन नंबर ए ज्वारीय वन, ऑप्शन नंबर बी ताड़ के वन, option number C mangrove one, option number D उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगर आपने 34 मिनट या 35 मिनट तक आप हमारे साथ बने हुए हैं तो इससे स्पष्ट होता है कि आप में पढ़ने की जुनून है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेट किए हुए हैं मैंने, बहुत यूपीएससी लेवल के हैं, मैं फिर से बता दूं आपको। चलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि तटीय वन को ज्वारी वन में भी, ताड़ के वन में भी और मैंग्रोव वन, इन सभी में वर्गीकृत किया गया है। That is a most most important question, बहुत बार इसे भी पूछा जा चुका है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है 45, ज्वारीय वन को और किस नाम से जानते हैं? That is a most important question. इससे पहले हमने कौन सा क्वेश्चन देखा था? तटीय वन को वर्गीकृत किया गया था, ज्वा ज्वारी वन में भी, ताड़ के वन में, मैंग्रोव वन में भी। लेकिन यहाँ पर अलग से क्वेश्चन ये बन गया कि ज्वारी वन को और किस नाम से जानते हैं, इसलिए कंफ्यूजन मत होना। ठीक है बेटा, चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए मैंग्रोव वन, option number B डेल्टाई वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी। मैं फिर से बता दूं, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, क्योंकि ज्वारीय वन को मैंग्रोव वन भी कहते हैं या तो डेल्टाई वन भी कहते हैं। ठीक है, अगर आपसे पूछे कि मैंग्रोव वन और डेल्टाई वन किस वन को कहते हैं तो ज्वारी वन भी आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। याद करते चले जाना बेटा मेरे साथ। ठीक है, पेन कापी हाथ में रख लीजिए, आप नोट्स अपना खुद का बनाइए, क्योंकि अपने नोट्स से बनाए हुए अगर आप लिखते हैं ऑप्शंस को, आंसर को, क्वेश्चंस को, तो आपको बहुत जल्दी याद हो जाता है। ये साइकोलॉजी फैक्ट है बेटा, इतना आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला स्लाइड आ चुका है 46, क्वेश्चन नंबर 46, बंगाल क्षेत्र में सुंदरी वृक्ष की प्रधानता के कारण इसे कहते हैं। ध्यान से समझ लीजिए, बंगाल क्षेत्र में पूछा है सुंदरी वृक्ष की प्रधानता बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसे कहते हैं। इसका रीज़न क्या है बेटा? ऑप्शन नंबर ए बगानी वन, option number B garden, option number C Sundarban, option number D उपयुक्त सभी। ठीक है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा सुंदरवन। बंगाल क्षेत्र में सुंदरी वृक्ष की प्रधानता के कारण इसे सुंदरवन कहते हैं। बहुत बार इसे भी पूछा जाता है कि सुंदरवन कहाँ पाए जाते हैं, पश्चिम बंगाल में हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुंदरी वृक्ष की प्रधानता के कारण इसे सुंदरवन कहते हैं। That is the most most important ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सेवन। सुंदरी, कैजुरीना, केवड़ा और बेदी के वृक्ष कहाँ मिलते हैं? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन नंबर ए डेल्टाई वन, option number B Jwari one, option number C मैग्रा one, option number D उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, क्योंकि डेल्टाई वन को ही ज्वारी वन कहते हैं, ज्वारी वन को ही मैग्रा वन कहते हैं। ठीक है, तीनों का एक ही नाम है, मैं फिर से बता दूं, इसलिए तीनों का नाम याद कर लेना। डेल्टाई वन को ही ज्वारी वन, ज्वारी वन को ही मैग्रो वन कहते हैं। सुंदरी, कैजुना, केवड़ा, बेदी के वृक्ष ज्वारी वन में भी मिलते हैं, डेल्टाई वन में भी मिलते हैं, मैग्रो वन में भी मिलते हैं, क्योंकि तीनों का एक ही नाम है। डेल्टाई वन, ज्वारी वन, मैग्रो वन, तीनों का एक ही नाम है। ठीक है, ध्यान से समझ लीजिए, कंफ्यूजन मत होना बेटा। उपयुक्त सभी इसका सही आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 48। देश में सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित राज्य है। I hope इसका आंसर आपको पता हो, क्योंकि इससे पहले मैंने सुंदरवन इसको मैंने आपको बता दिया है कि कौन से स्टेट में है। अगर आपने दिमाग को खोल कर रखा है, आंख को खोल कर रखा है, कान को खोल कर रखा है तो आपको पता होना चाहिए। चलिए तार्किक लगाइए, और यूपीएससी या सीजीपीएससी एस्पिरेंट है या फिर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमेशा एक्टिव रहना है। ठीक है, चलिए देश के सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित राज्य, option number A Paschim Bengal, option number B Kerala, option number C Madhya Pradesh, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर है बेटा option number A Paschim Bengal, क्योंकि इसी में पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित है, वन पाए जाते हैं। That is the most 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 important ये क्वेश्चन है, याद कर लेना इसे। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 49। नारियल के सर्वाधिक वृक्ष किस राज्य में मिलते हैं? That is the most important question. चलिए इसका तो आंसर आपको पता है, आपने मूवीज में देखा होगा, आपने आज तक सुना होगा या फिर अखबारों में पढ़ा होगा कि नारियल के सर्वाधिक वृक्ष किस राज्य में मिलते हैं। Option number A Telangana, option number B Kerala, option number C Andhra Pradesh, option number D Chhattisgarh. ठीक है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी केरला। ठीक है, तो देश में जो नारियल के सर्वाधिक वृक्ष कहाँ मिलते हैं बेटा? केरल में मिलते हैं। ठीक है, आपने मूवीज में, साउथ इंडियन मूवीज में बहुत बार देखा होगा, इसे याद कर लेना, that is the most important question है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 50। इस वीडियो का हाफ सेंचुरी पूर गया, क्योंकि इस वीडियो में टॉप 100 क्वेश्चन है जो कि यूपीएससी लेवल के हैं। हाफ सेंचुरी आपने कर लिया, इसके लिए आप सभी को thank you very much. चलिए आप तक अभी तक हमारे साथ वीडियो में बने हुए हैं तो चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर 50, ताड़ के वृक्ष सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? Option number A Chhattisgarh, option number B Tripura, option number C Tamil Nadu, option number D Madhya Pradesh. जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु। ठीक है, ताड़ के वृक्ष सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं, कौन से स्टेट में पाए जाते हैं? तमिलनाडु में पाए जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, याद कर लेना इसे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 51, पूरे विश्व में सबसे बड़ा नारियल उत्पादक देश है। इससे पहले हमने क्वेश्चन में क्या देखा था बेटा, जो 49 क्वेश्चन मैं आपको रिवाइज करा दूं, आपके माइंड में तुरंत दौड़ जाना चाहिए कि मैंने क्या पूछा था कि नारियल के सर्वाधिक वृक्ष कहाँ मिलते हैं, तो केरल में मिलते हैं। लेकिन पूरे विश्व में बोला है, पूरे विश्व में सबसे बड़ा नारियल उत्पादक देश है। Option number A Brazil, option number B China, option number C Bharat, option number D America. I hope इसका आंसर आपको पता हो, क्योंकि नारियल आपको कहाँ मिलते हैं इसको आपको अच्छी तरह से पता है। इसका जो सही आंसर है बेटा ऑप्शन नंबर सी भारत, क्योंकि वर्ल्ड में अगर बात करें पूरे वर्ल्ड में तो भारत में, भारत जो है नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, भारत हमारा इंडिया। बोलो भारत माता की जय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 52, विश्व का सर्वाधिक तेलयुक्त नारियल कहाँ पाया जाता है? देखो नारियल जो है केरला में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, उसके बाद वर्ल्ड में देखें तो भारत में पाए जाते हैं, लेकिन विश्व का सर्वाधिक तेल युक्त नारियल कहाँ पाया जाता है? तेल युक्त बोले बेटा। Option number A Andaman, option number B Tamil Nadu, option number C Kerala, option number D Lakshadweep. इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी लक्षद्वीप। तेल युक्त अगर नारियल आपसे पूछे तो लक्षद्वीप इसका आंसर आ जाएगा। मैं फिर से बता दूं, तेल युक्त अगर नारियल पूछे तो लक्षद्वीप इसका सही आंसर आ जाएगा। आ, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। और आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर भेज देना। जो भी टॉपिक आपको टफ लगते हैं जियोग्राफी के उसे बेटा कमेंट करके बता देना, मैं तुरंत उस पर वीडियो बनाकर अपलोड करवा दूंगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 53, ताड़ वृक्ष का प्रयोग होता है। That is the most important question. इससे पहले हमने 50 क्वेश्चन में आपको याद कर दूं कि 50वें नंबर में जो ताड़ के वृक्ष सर्वाधिक कहाँ पाए जाते थे बेटा, तमिलनाडु में पाया जाता। मैं फिर से बता दूं, ताड़ वृक्ष का जो, अ, सर्वाधिक जो ताड़ वृक्ष जो है किस स्टेट में पाया जाता था, तमिलनाडु में। लेकिन यहाँ पर यह बोला है कि ताड़ वृक्ष का प्रयोग होता है ऑप्शन नंबर ए तेल निकालने में, ऑप्शन नंबर बी गुड़ उद्योग में, ऑप्शन नंबर सी आपको पूछा है औषधि बनाने में, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, क्योंकि ताड़ वृक्ष के बारे में याद कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे तेल भी निकालता है, इसका गुड़ उद्योग में भी बहुत, अ, उपयोग आता है और औषधि बनाने में, मेडिकल फील्ड में भी बहुत इसका उपयोग होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद कर लेना। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 54, प्रशासनिक दृष्टि से भारतीय वनों को वर्गीकृत किया गया है। That is a most most important question, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। ऑप्शन नंबर ए आरक्षित, ऑप्शन नंबर बी संरक्षित, ऑप्शन नंबर सी अवर्गीकृत, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। याद रखना कि प्रशासनिक दृष्टि से बोला है, मैं फिर से बता दूं, प्रशासनिक दृष्टि से बोला है भारतीय वनों का वर्गीकृत किया जाता है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी।
ध्यान से याद कर लेना, बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रशासनिक दृष्टि से भारतीय वनों को याद कर लो, आरक्षित वन, संरक्षित वन, अवर्गीकृत वनों में वर्गीकृत किया गया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 55, that is a most important question. स्वामित्व के आधार पर भारतीय वनों को वर्गीकृत किया गया है। मैं फिर से बता दूं, इससे पहले हमने क्वेश्चन देखा बेटा, वो प्रशासनिक दृष्टि से भारतीय वनों को वर्गीकृत किया गया था, लेकिन इस क्वेश्चन में ये स्वामित्व के आधार पर, ठीक से फिर से बता दूं, स्वामित्व के आधार पर भारतीय वनों को वर्गीकृत किया गया है। ऑप्शन नंबर ए राज्य वन, ऑप्शन नंबर बी वाणिज्य, ऑप्शन नंबर सी निजी वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। स्वामित्व के आधार पर, इसको कंफ्यूजन मत होना बेटा, ठीक है। राज्य वन, वाणिज्य वन, निजी वन, इन सभी में स्वामित्व के आधार पर भारतीय वनों को वर्गीकृत किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, व्यापारिक दृष्टिकोण से भारतीय वनों का वर्गीकरण है। देखो बेटा, इससे पहले हमने देखा था 54 में प्रशासनिक दृष्टि से भारतीय वनों को वर्गीकृत, उसके बाद 55 में देखा स्वामित्व के आधार पर भारतीय वनों को वर्गीकरण। इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं बेटा व्यापारिक दृष्टिकोण से भारतीय वनों का वर्गीकरण, ठीक है, व्यापारिक दृष्टिकोण से, इसलिए आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ऑप्शन नंबर चलिए ए पढ़ेंगे विपणन, ऑप्शन नंबर बी अविपणन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। ये जो बी लिखा चुका है बेटा, ए के ऑप्शन के जगह में बी लिखा चुका है, उसको नज़रअंदाज करना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए विपणन, ऑप्शन नंबर बी अविपणन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ठीक है। व्यापारिक दृष्टिकोण से भारतीय वनों को विपणन और अविपणन में बांटा गया है। ध्यान से समझ लेना, आपकी कंफ्यूजन दूर रखना बेटा, ठीक है। प्रशासनिक दृष्टिकोण से अलग रखना याद, स्वामित्व के आधार पर अलग और व्यापारिक दृष्टिकोण से अलग, ये सभी अलग-अलग स्वरूप हैं वर्गीकरण, इसे याद रख लेना कंठस्थ, कंफ्यूजन मत होना बेटा, ठीक है। चलिए ये स्लाइड आ चुका है 57 का, प्रकृति या स्वरूप के आधार पर भारतीय वनों का वर्गीकरण है। That is a most important question, ठीक है बेटा, इसको ध्यान से समझना, प्रकृति या स्वरूप के आधार पर पूछा गया। चलिए ऑप्शन नंबर ए सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर बी पर्णपाती वन, ऑप्शन नंबर सी पर्वतीय वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। तो प्रकृति या स्वरूप के आधार पर अगर पूछे, मैं फिर से बोल दूं, प्रकृति या स्वरूप के आधार पर अगर बोले सदाबहार वन, पर्णपाती वन, पर्वतीय वन होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बेटा क्वेश्चन नंबर है 58, कौन सा वन सरकार के प्रत्यक्ष निगरानी में रहते हैं? That is the most important question. आपको बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ भी मिलेगी, बहुत अच्छी चीज़ आपको सीखने देखने को भी मिलेगी और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे बेटा। ऑप्शन नंबर ए आरक्षित वन, option number B reserve one, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो चलिए बेटा जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे और आपको कौन से टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए वो कमेंट में लिख देना। जो भी टॉपिक आपको टफ लगते हैं बेटा उसके ऊपर हम वीडियो बना देंगे, आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बता देना। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। तो ठीक है, आरक्षित वन को इंग्लिश में रिजर्व वन कहते हैं। ध्यान से समझो, आरक्षित वन को इंग्लिश में रिजर्व वन कहते हैं और ये जो है सरकार के प्रत्यक्ष निगरानी में रहते हैं, मैं आपको बता दूं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, यहीं से क्वेश्चन उड़ते हैं। खैर ये जितने भी टॉप हंड्रेड कराऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए अगला स्लाइड आ चुका है, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी नाइन। कौन से वन में लकड़ी एकत्रण, पशु चराई, वनोपज संग्रहण और मानवीय प्रवेश प्रतिबंधित है? That is the most important question. चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए निजी वन, ऑप्शन नंबर बी राज्य वन, ऑप्शन नंबर सी आरक्षित वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी आरक्षित वन। ठीक है, आरक्षित वन को रिजर्व वन भी कहते हैं, मैं बता दूं। और रिजर्व वन या आरक्षित वन में लकड़ी हो गया, पशु की चराई करना, घूमना फिरना, ये सब प्रतिबंधित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन। भारत में आरक्षित वनों का प्रतिशत है, यानी कि रिजर्व वनों का प्रतिशत है, यानी भारत में जो रिजर्व वन है या आरक्षित वन है उनका प्रतिशत परसेंटेज पूछा है बेटा। Option number A fifty six percent, option number B fifty three percent, option number C forty eight percent, option number D उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी 53 परसेंट। याद रख लो इसे, रिजर्व वन को ही आरक्षित वन कहते हैं। अगर आपको पूछ दे भारत में रिजर्व वनों का प्रतिशत है 53 प्रतिशत, भारत में आरक्षित वनों का प्रतिशत है 53 प्रतिशत। ठीक है, तो रिजर्व वन और आरक्षित वन एक ही है, दोनों के एक ही नाम है बेटा, कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 61। किस प्रकार के वन में स्थानीय निवासियों को लकड़ी एकत्रण, पशुचारण, वनोपज संग्रहण की शर्त सहित अनुमति होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। देखो इससे पहले हमने कौन आ, देखा था कि जो आरक्षित वन होते थे, आरक्षित वन, ठीक है, रिजर्व वन में पशु चराई, वनोपज संग्रहण, मानवीय प्रवेश जो है प्रतिबंध रहता था बिल्कुल। लेकिन लेकिन इस, इस उस वन को पूछा गया जिसमें स्थानीय निवासियों को लकड़ी एकत्रण करने, पशु चरण और वनोपज संग्रहण की कुछ शर्तों के आधार पर अनुमति होती है, उस वन का नाम बताइए, ऐसा पूछा। ऑप्शन नंबर ए संरक्षित वन, ऑप्शन नंबर बी निजी वन, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा संरक्षित वन, ठीक है। तो संरक्षित वन में कुछ शर्तों के आधार पर वहां पर अनुमति दी जाती है, इसको आपको ध्यान में रखना है। और जो आरक्षित वन है उसमें पूर्णतः प्रतिबंध रहता है, लेकिन संरक्षित वन में कुछ शर्तों के आधार पर अनुमति दी जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी टू। भारत में संरक्षित वनों का क्षेत्र है, ऑप्शन नंबर ए 28 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी 29 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी 31 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी 33 प्रतिशत। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा 29, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी 29 संरक्षित वन है, ठीक है। और आरक्षित वन का परसेंटेज कितना है 53। मैं फिर से बता दूं, आरक्षित वन का जो प्रतिशत है 53, लेकिन संरक्षित, संरक्षित वनों का प्रतिशत है 29, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 63। किस प्रकार के वन में वृक्षों को काटने, पशु चराने, आर्थिक गतिविधियां करने में किसी प्रकार का प्रतिबंधित नहीं होता, यानी कि इस प्रकार के वनों में पूर्णतः छूट रहता है, पूरा फ्री रहता है घूमने फिरने, वृक्षों की कटाई करने, पशु चराने, गतिविधियां करने। चलिए वो कौन सा वन है, ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए अवर्गीकृत वन, ऑप्शन नंबर बी संरक्षित वन, ऑप्शन नंबर सी आरक्षित वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए अवर्गीकृत वन, ऑप्शन नंबर ए अवर्गीकृत वन, ठीक है। इसमें हर तरह की सुविधा रहती है, हर तरह आप घूम सकते हो, पशु चरा सकते हो, आर्थिक गतिविधियां कर सकते हो, इसमें कोई भी प्रकार की प्रतिबंधित नहीं रहता, ठीक है, याद कर लेना इसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 64। भारत में अवर्गीकृत वन का क्षेत्र प्रतिशत है। इससे पहले हमने सबसे शुरू में देखा था कि रिजर्व या आरक्षित वनों का प्रतिशत 53 प्रतिशत, संरक्षित वनों का जो प्रतिशत है 29 प्रतिशत, यहाँ पर अवर्गीकृत वन का प्रतिशत पूछा है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी 18 प्रतिशत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 65। वह कौन सा वन है जो राज्य सरकार या केंद्र सरकार के नियंत्रण में आते हैं? That is the most important question. चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए राज्य वन, option number B step state one, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा option number A C C, ठीक है, ए और बी दोनों। तो जो राज्य वन होते हैं या तो स्टेट वन होते हैं वो राज्य सरकार और केंद्र सरकार के नियंत्रण में आते हैं, क्योंकि राज्य वन हिंदी है और इसका जो इंग्लिश नाम है स्टेट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर आ जाएगा, जो कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के नियंत्रण में रहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, देश के लगभग कितना प्रतिशत वन राज्य के अंतर्गत आते हैं? That is the most important question. फिर से एक बार क्वेश्चन दोहरा देता हूँ मैं, देश के लगभग कितने प्रतिशत वन जो है स्टेट फॉरेस्ट यानी कि राज्य वन राज्य के अंतर्गत आते हैं? Option number A 94 percent, option number B 96 percent, option number C 98 percent, option number D 100 percent. इसका जो सही आंसर है 94 परसेंट, ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 67। किस प्रकार के वनों में स्थानीय स्वशासन जैसे नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत, ग्राम पंचायत इत्यादि का नियंत्रण होता है? That is the most important question. ठीक है, चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए वाणिज्यिक वन, option number B commercial one, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ध्यान रखना। इस प्रकार के जो वन होते हैं उसमें नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत और ग्राम पंचायत का नियंत्रण होता है। ऑप्शन नंबर सी याद रख लेना बेटा इसे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है 68। वह वन जिसका नियंत्रण निजी व्यक्ति या संस्था के हाथ में होता है वह कौन सा वन कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए निजी one, option number B private one, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। चलिए जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, क्योंकि स्वाभाविक बात है बेटा कि कोई निजी वन हो, निजी व्यक्ति या संस्था के हाथ में होगा तो वो निजी वन या प्राइवेट प्राइवेट के, प्राइवेट संस्था के हाथों में होगा, ठीक है, नियंत्रण। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्राइवेट का मतलब ही निजी होता है, इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 69। ऐसा वन जहां आवागमन आसान हो और मानवीय प्रवेश से दोहन सरलता से हो सके, कौन सा वन कहलाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से समझना। चलिए विपणय वन, ऑप्शन नंबर बी अविपणय वन, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई, सॉरी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए विपणय वन, ठीक है। तो ध्यान रखना इस प्रकार के वन में आवागमन आसान होता है लेकिन मानवीय प्रयास से दोहन सरलता से हो सकता है, इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 17। वह कौन सा वन है जहां आवागमन कठिन हो? ध्यान से समझना, यहाँ पर आवागमन को कठिन पर्वतीय और दूरस्थ प्रदेश में हो जहां कठिन स्थलाकृति होती है एवं आसानी से मानव का प्रवेश और दोहन करना सरल ना हो, कौन सा वन कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखो बेटा आजकल स्टेटमेंट में क्वेश्चन देते हैं, ऐसे टफ क्वेश्चन दिए जाते हैं जो एक बार पढ़ने में तो बिल्कुल समझ नहीं आते। ध्यान से समझ लो कि आवागमन कठिन होता है क्योंकि ये पर्वतीय और दूरस्थ स्थानों में होते हैं बेटा, कठिन स्थलाकृति होती है, आसानी से मानव जो है प्रवेश नहीं कर सकता। स्वाभाविक बात है, अगर दूर पर होगी, पर्वती पर होगी, ऊंचे पहाड़ पर होगी तो मानव आसानी से जा ही नहीं सकता, दोहन करना कठिन होता है, सिंपल सी बात। तो इसका चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे, अविपणय वन, ऑप्शन नंबर बी विपणय वन, ऑप्शन नंबर सी संरक्षित वन, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए अविपणय वन। ठीक है, इस प्रकार के वनों में मानव का प्रवेश और दोहन करना कठिन होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी वन, पूरे भारत देश में निजी वन या प्राइवेट वनों का प्रतिशत है। That is the most important question. आपको प्राइवेट वन के बारे में इनका परसेंटेज पूछा है। चलिए ऑप्शन नंबर ए एक प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी दो प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी तीन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी पाँच प्रतिशत। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए एक प्रतिशत है। ठीक है, तो भारत में एक प्रतिशत ही प्राइवेट वन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी टू, वनों से प्राप्त साल, सगौन, बीजा, शीशम किस प्रकार की लकड़ी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस लकड़ी को आपने बहुत बार सुना होगा, अपने आसपास में देखा भी होगा इस प्रकार की लकड़ी को। चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए मूल्यवान, ऑप्शन नंबर बी खराब, ऑप्शन नंबर सी बेकार, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो देखो साल, सगौन, बीजा, शीशम किस प्रकार की लकड़ी है ऐसा पूछा। इसका जो सही आंसर सबको पता है। चलिए आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए मूल्यवान। बहुत मूल्यवान होता है, बहुत कीमती होता है साल, सौगौन, बीजा, शीशम की लकड़ियाँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी थ्री, लाख की खेती करने के लिए कौन से वृक्ष के प्रयोग लेते हैं? That is the most important question. Option number A Palash, ये पलास लिखा चुका है, पलास, कुसुम, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। ठीक है, क्योंकि लाख की खेती जो पलास और कुसुम के पेड़ों से की जाती है और लाख का प्रयोग है जैसे चूड़ी बनाने में, रंग बनाने में, गोंद बनाने में, औषधि बनाने में, इन सभी में प्रयोग किया जाता है लाख का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है seventy four, that is the most important question. ठीक है, रेशम की खेती करने के लिए प्रयोग में लेते हैं कौन से पेड़ का प्रयोग लेते हैं रेशम की खेती करने के लिए? चलिए ऑप्शन नंबर ए अंडी, ऑप्शन नंबर बी सहतूत का पेड़, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, क्योंकि रेशम की खेती करते हैं तो जो सहतूत के कीड़े होते हैं बेटा, है नहीं, वो अंडी के पत्तियों को खाती है या सहतूत की पत्तियों को खाते हैं। ठीक है, रेशम के कीड़े। तो रेशम की खेती करने के लिए प्रयोग प्रयोगता जो आप देखेंगे मैक्सिमम अंडी और सहतूत के पेड़ का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सहतूत का पेड़ को सबसे ज़्यादा मैक्सिमम केस में लगाते हैं अगर रेशम की खेती करनी हो तो। ठीक है, और जो रेशम के कीड़े होते हैं इन्हीं सहतूत की पत्तियों को खाते हैं, ध्यान में रखना आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बेटा, that is the most important question. I hope इस क्वेश्चन को आपको पढ़ते ही समझ आ जाएगा और आंसर भी आपको पता लग जाएगा। चलिए, वनों से हमें प्राप्त होता है ऑप्शन नंबर ए जलावन के लिए लकड़ी, ऑप्शन नंबर बी उद्योगों के लिए कच्चा माल, ऑप्शन नंबर सी पशुओं के लिए चारा, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। I hope इसका आंसर आपको पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी सिक्स, वनों का सामाजिक एवं सांस्कृतिक महत्व है। ध्यान से समझिए। चलिए पर्यटन केंद्र के रूप में, ऑप्शन नंबर बी धार्मिक आस्था के रूप में, ऑप्शन नंबर सी आश्रय जीवों के रूप में, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते चले जाएंगे, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। देखो पर्यटन घूमने के भी रूप में वनों का एक अपना महत्व है, धार्मिक आस्था संस्कृति से जुड़ा जैसे पीपल हो गया, नीम हो गया, बरगद हो गया। आश्रय जीवों के लिए स्वाभाविक बात है कि जंगल के बहुत से जीवों को आश्रय प्रदान करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी सेवन, वनों का पर्यावरणीय महत्व है। पर्यावरण महत्व पूछा है आपदा नियंत्रण को रोकने हेतु, ऑप्शन नंबर बी जैव विविधता, ऑप्शन नंबर सी प्रदूषण में कमी, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। चलिए जिसको जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, क्योंकि वनों का अपना एक महत्व है, चाहे आपदा या बाढ़ को नियंत्रण करने में, ठीक है, जैव विविधता को बरकरार रखता है बहुत और प्रदूषण में कमी लाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, that is the most important question. जब भारत में ब्रिटिश का शासन था तब पूरे भारत में वनों के संरक्षण के लिए किसने नियम बनाए थे? चलिए option number A Hasting, Lord Dalhousie, option number C Lord Minto, option number D उपयुक्त सभी। ध्यान से क्वेश्चन को समझिए बेटा कि जब भारत में बोला गया है जब ब्रिटिश शासन चल रहा था, ऐसा पूछा है, ठीक है, ब्रिटिश शासन चल रहा था तब पूरे भारत में वनों के संरक्षण के किसके नियम बनाए थे। ध्यान से समझिए, इसलिए क्वेश्चन को मैं बार बार बोलता हूँ कि ध्यान से आप पढ़िए, ठीक है। चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा लॉर्ड डलहौजी, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी, इन्होंने जब भारत में ब्रिटिश शासन था तो इन्होंने वनों के संरक्षण के लिए नियम बनाए थे। ध्यान से इसे याद कर लेना बेटा, लॉर्ड डलहौजी। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी नाइन, ब्रिटिश शासित भारत में पहली राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा उस समय के वायसराय थे। ध्यान से समझिए, जब हमारा भारत ब्रिटिश शासन में था तो पहली बार राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा की, उस समय वायसराय कौन थे, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। Option number A Lord Elgin द्वितीय, option number B Canning, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। That is the most important question. इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। ध्यान से याद कर लेना, राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा किसने की थी? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है 80 यानी कि 80, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात किस वर्ष भारत में पहली बार राष्ट्रीय नीति की घोषणा की थी? इससे पहले हमने देखा बेटा कि ब्रिटिश शासन में, यानी कि भारत में ब्रिटिश शासन था, तो पहली राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा किसने की थी? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने। अब ये पूछा कि बेटा स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात, ठीक है, यहाँ इसी को समझना, ब्रिटिश शासित भारत और स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात, ठीक है, इसलिए कंफ्यूजन से दूर रहना। चलिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात किस वर्ष भारत में पहली बार राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा हुई? ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौंसठ, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पचास। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बावन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 81, राष्ट्रीय वन नीति 1988 इसके प्रमुख लक्ष्य हैं। ठीक है, ध्यान से समझिएगा कि जब राष्ट्रीय वन नीति 1988 में बनी तो इसके क्या लक्ष्य थे, टारगेट्स थे। तो ऑप्शन नंबर ए भूमि कटाव को रोकना, ऑप्शन नंबर बी मृदा अपरदन पर नियंत्रण, ऑप्शन नंबर सी पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखना, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है, that is a most important question. चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 82, वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित करके लागू किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वन संरक्षण को याद रखना बेटा, बहुत बार इसे यूपीएससी और सीजीपीएससी या स्टेट पीएससी में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। वन संरक्षण अधिनियम जो है 1980 याद रख लेना, इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में पारित किया गया था, ध्यान से इसको याद कर लेना। वन संरक्षण अधिनियम 1980 और वन्य जीव अधि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पूछे तो 1972, ध्यान से समझ लो, वन संरक्षण अधिनियम 1980, लेकिन वन्य, वन्य जीव, जीव संरक्षण अधिनियम, इस तरह से कंफ्यूजन दूर होगा आपका, वो 1972, ठीक है। वन संरक्षण अधिनियम 1980, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, ठीक है। इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी है बेटा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 83, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? Option number A Raipur, option number B Indore, option number C Dehradun, option number D Kohima, ठीक है। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी देहरादून, ठीक है। That is the most important question. One अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 84, वन अनुसंधान संस्थान जो कि देहरादून है, इसकी स्थापना किस वर्ष किया गया? That is the most important question. देखिए इसमें तो आपको दो क्वेश्चन यहीं से देखने को मिल गया बेटा क्वेश्चन में, ठीक है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून में है। अब ये देहरादून में जो वन अनुसंधान संस्थान है किस वर्ष इसकी स्थापना की गई? ऑप्शन नंबर ए 1906, ऑप्शन नंबर बी 1908, option number C 1902, option number D 1904। चलिए जिसको भी आंसर पता है आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए 1906, ठीक है, 1906 इसका जो है सही आंसर आ जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 86, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? Option number A Dehradun, option number B Indore, option number C Bhopal, option number D उपयुक्त सभी। ठीक है, इसका जो सही आंसर देखेंगे बेटा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा इंदौर। भारतीय वन प्रबंधन जो संस्थान है इंदौर में है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, याद कर लो। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 87, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ठीक है, चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। Option number A 1982, 1922, 99, 44, 9006। ठीक है, इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बयासी या 1982, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ बयासी है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। ठीक है बेटा, अगर आप Yogendra Sahu online classes YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना बेटा। इसी प्रकार के important UPSC level, CGPSC, CG Vyapam के लेवल के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, और ऐसी मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगी जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आते हैं बेटा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों में भी शेयर करना और कमेंट करके भी बताना आपको कौन से टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 88, रेन फॉरेस्ट रिसर्च अनुसंधान संस्थान कहाँ है? That is a most important question. चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। Option number A Raipur, option number B Bhopal, option number C Ranchi, option number D Jorhat. चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी जोरहाट। ठीक है, रेन फॉरेस्ट रिसर्च जो अनुसंधान संस्थान कहाँ है? जोरहाट में है, याद कर लो इसे। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 89, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है बेटा। ठीक है, बहुत बार इसे भी स्टेट पीएससी के एग्जामों में पूछा जा चुका है। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? Option number A Jodhpur, option number B Lucknow, option number C Bhubaneswar, option number D उपयुक्त सभी। ठीक है, जिसको जिसको भी आंसर पता है बेटा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप जो है कॉपी पेन साथ में रखिए, याद भी करते चले जाइए। बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन सेट हुए हैं। ठीक है बेटा, चलिए इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए जोधपुर। ठीक है, तो शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? जोधपुर में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है नाइन्टी नब्बे। ठीक है, वन अनुवांशिकी एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान कहाँ है? ध्यान से समझ लीजिए, जेनेटिकली पूछा है अनुवांशिकी और वृक्ष प्रजनन। प्रजनन का मतलब ये होता है कि दो वृक्षों के बीच क्रॉस करके एक नए वैरायटी तैयार किया जाता है, नए वृक्षों का निर्माण किया जाता है, उसे प्रजनन कहते हैं बेटा, है नहीं, क्रॉस कराया जाता है आपस में। तो वन अनुवांशिकी एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान कहाँ है? ऑप्शन देखेंगे, option number A Coimbatore, option number B Leh, option number C Srinagar, option number D Uttarakhand. इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा कोयम्बटूर, ठीक है, that is the most important question. ये कोयम्बतूर लिख चुका है लेकिन ये कोयम्बटूर है, ठीक है। वन अनुवांशिकी एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान कोयम्बटूर में है, बहुत बार इसे पूछा भी जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, क्वेश्चन नंबर है 91, हिमालय फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? That is the most important question. आपने अभी तक एक घंटा आठ मिनट तक बन चुके हैं, तो अब बहुत ही पेशेंस के साथ है और बहुत ही आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने, सुनने और सीखने को और याद होने को मिला होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, ठीक है। चलिए हिमालय फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ? Option number A Uttarakhand, option number B Shimla, option number C Mizoram, option number D Kolkata. इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी शिमला, ठीक है। तो हिमालय फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है शिमला में है। शिमला कहाँ? शिमला किसकी राजधानी है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है बेटा, याद रख लेना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 92। इस वीडियो में केवल आठ प्रश्न, इसके बाद और बचेंगे, उसके बाद सेंचुरी आपका पूर जाएगा, ठीक है, शतक पूर जाएगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर है 92, काष्ठ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, क्योंकि इस तरह के संस्थानों से लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए option number A Chennai, option number B Mumbai, option number C Bangalore, option number D Kolkata. इसका जो सही आंसर है बेटा काष्ठ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान का ऑप्शन नंबर सी बेंगलोर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना, ठीक है। अगर आप C G P S C C G Vyapam का कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो योगेंद्र जस साहू क्लासेस एप्लीकेशन को बेटा, ठीक है, प्ले स्टोर में जाकर के डाउनलोड कर लेना। बहुत ही मेमोरी ट्रिक्स के द्वारा आपको तैयारी कराया जाएगा, बहुत ही मेमोरी ट्रिक है, बहुत ही आसान विधि से आपको जो है याद कराया जाएगा सारे सब्जेक्ट सी जी पी एस सी और सी जी व्यापम के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 93, वानिकी एवं मानव संसाधन केंद्र कहाँ है? That is the most important question. Option number A Chhindwara, option number B Bilaspur, option number C Jharkhand, option number D Odisha, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा option number A Chhindwara. That is the most most important question, बहुत बार इसे भी पूछा जा चुका है। वानिकी एवं मानव संसाधन केंद्र जो है छिंदवाड़ा में है, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, सामाजिक वानिकी के अंतर्गत निम्न कार्य किए जाते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर एक ग्राम समाज की खाली भूमि पर वृक्षारोपण, ऑप्शन नंबर बी ग्रामीण कृषकों का बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति, ऑप्शन नंबर सी पर्यावरणीय क्षति को कम करना। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। तो सामाजिक वानिकी के अंतर्गत ये सभी जो कार्य किए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सामाजिक वानिकी है, है नहीं, सामाजिक वानिकी, फिर से मैं बता दूं सामाजिक वानिकी है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 95, किस कार्यक्रम को जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा वृक्षारोपण कहा गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन पढ़ेंगे बेटा। ऑप्शन नंबर ए ग्राम पंचायत, ऑप्शन नंबर बी जनपद पंचायत, ऑप्शन नंबर सी सामाजिक वानिकी, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, तो ग्राम पंचायत हो गया, जनपद पंचायत और सामाजिक वानिकी, इन सभी कार्यक्रम को जनता का, जन का, जनता के लिए और जनता द्वारा वृक्षारोपण कहा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर है 96, भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान जो कि देहरादून में है, कितने वर्षों में देश के वन रिपोर्ट जारी करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। ठीक है, ध्यान से समझना, जो भारतीय वन सर्वेक्षण संस्था संस्थान है जो कि देहरादून में है, और ये जो वनों का रिपोर्ट, भारत में वनों की रिपोर्ट की जानकारी को कितने वर्षों में पेश करता है या रिपोर्ट को जारी करता है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ऑप्शन नंबर ए तीन वर्ष, ऑप्शन नंबर बी प्रत्येक वर्ष, ऑप्शन नंबर सी दो वर्ष, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी दो वर्ष। ध्यान से याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रत्येक दो वर्षों में जो है भारत के वनों का रिपोर्ट को जारी करता है। ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। चलिए 97 क्वेश्चन नंबर है, किसके माध्यम से देश जो है वन रिपोर्ट जारी करता है? देखो इससे पहले हमने क्या देखा बेटा कि भारतीय जो वन संरक्षण है वो प्रत्येक दो वर्ष में देश के वनों का रिपोर्ट जारी करता है, लेकिन किस माध्यम से वो रिपोर्ट को जारी करता है, क्या ऐसे माध्यम है जिससे उनको जानकारियाँ मिलती है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए ऑप्शन नंबर ए सुदूर संवेदन आधारित उपग्रह, option number B remote sensing, option number C computer, option number D उपयुक्त सभी। इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए सुदूर संवेदन आधारित उपग्रह है। ठीक है, इसी के माध्यम से जो है देश में वन रिपोर्ट को जारी करता है प्रत्येक दो वर्षों में। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है 98। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। वर्तमान में सुदूर संवेदन आधारित जो उपग्रह जिसके मध्य माध्यम से देश वन रिपोर्ट जारी किया जा रहा है उस उपग्रह का नाम है। देखो इससे पहले हमने ये देखा कि जो वन रिपोर्ट जारी करता है सुदूर संवेदन आधारित उपग्रह के माध्यम से। ठीक है, तो जो इस क्वेश्चन में ये पूछा गया सुदूर संवेदन जो आधारित उपग्रह है जिसके माध्यम से देश में वन रिपोर्ट जारी किया जाता है उस उपग्रह का नाम पूछा है बेटा। ठीक है, चलिए option number A resource set two, option number B I S P L V, option number C A और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर आ जाएगा उस उपग्रह का नाम है बेटा रिसोर्स सेट टू। ठीक है, उपग्रह का क्या नाम है? रिसोर्स सेट टू। इसी के माध्यम से जो है देश में वन रिपोर्ट का जो डेटा को प्राप्त किया जाता है, ठीक है, याद रख लेना है इसे। इस क्वेश्चन, इस वीडियो का सेकंड लास्ट यानी कि 99 पर हम पहुंच चुके हैं और इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है, वन आवरण में सबसे अधिक वृद्धि दर्शाने वाले राज्य का नाम है। वन आवरण में, ठीक है बेटा, सबसे अधिक वृद्धि दर्शाने वाले राज्य का नाम है। ऑप्शन पढ़ेंगे, option number A Telangana, option number B Chhattisgarh, option number C Odisha, option number D Jharkhand. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए तेलंगाना। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे बहुत बार पूछा भी जा चुका है कि वन आवरण में सबसे अधिक वृद्धि दर्शाने वाले राज्य का क्या नाम है? तेलंगाना है, याद कर लो तेलंगाना। ठीक है, चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हंड्रेड क्वेश्चन में सभी लोग आप आ चुके हैं और ये सेंचुरी सभी का पूरने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए टॉप हंड्रेड क्वेश्चन पढ़ेंगे, यानी कि सौवा नंबर का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन क्षेत्र वाला राज्य है। That is a most most important ये क्वेश्चन है, बहुत बार इसे पूछा जा चुका है, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं। चलिए ऑप्शंस पढ़ेंगे। Option number A Chhattisgarh, option number B Madhya Pradesh, option number C Uttar Pradesh, option number D Uttarakhand. तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश। पूरे भारत में याद रखना क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन वाला जो राज्य है मध्य प्रदेश है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर आप Yogendra Sahu online classes YouTube channel पर नए हो तो बेटा चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगा, क्वेश्चन का लेवल कैसे लगा, आपको बहुत से क्वेश्चन कैसे देखने को मिले और आपको कौन से टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए वो ज़रूर हमें कमेंट करके बता दीजिए ताकि हम तुरंत उस पर वीडियो ला सकें। ठीक है, अगर आप सी जी पी एस सी या सी जी व्यापम का या छत्तीसगढ़ में जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बेटा, अगर आप कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो योगेंद्र साहू क्लासेस जो एप्लीकेशन है उसे प्ले स्टोर में जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्ले स्टोर में आपको जो है बेस्ट जो वीडियो प्रोवाइड की जाएगी वो बेस्ट से बेस्ट ट्रिक के माध्यम से, मेमोरी ट्रिक के माध्यम से आपको हर सब्जेक्ट को याद कराया जाएगा। ट्रिक के माध्यम से आपको हर सब्जेक्ट की जानकारी या याद बहुत आसानी से हो जाएगी। आप जो है परचेस कर सकते हैं बेटा, ठीक है, और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी सफलता को एक सही दिशा दे सकते हैं। चलिए, thank you very much, जय हिंद।